अगले साल लोगसभा कर चुनाव है कि सभी बड़े लोग अपने अपने दावे भर रहे हैं एश्वारिया राय जानते तो होंगे ही तेजपताप की पत्नी है हाल में ही शादी हुआ है लालू पशादाव की बहु है उनके भी चुनाव लड़ने के अठकले कहीं न कहीं लगाए जा रही है तमाम वो मीडिया हाउस सभी चैनल लगतार यह दिखा रहे हैं शुरे राय चुनाव लड़ सकती है लड़ सकती है लेकिन एक और बड़ी खबर है जो किसी चैनल पर ही दिखाए जा रहा है नियूस बिहार आपके लिए सबसे पहले कहा रहा है चार-पांच लोगों के हम आपको नाम बताने वाले हैं इन चार-पांच लोगों पर ध्यान दिजेगा इनके चुनाव लड़ने के चांसेज है एश्वारिया राय इनके चुनाव लड़ने के चांसेज है तो मिलाका के सीट एक दो ही है लेकिन पत्याशी बहुत सारे है इसमें क्या होगा सुधीर सिंग को टिकेट मिलेगा एश्वारिया को टिकेट मिलेगा खेसाई लाल को टिकेट मिलेगा और भी बहुत बड़े बड़े दिगज है जो यहां पर से हाथ आजमाने के चकर में है और प्रभुनात सिंग को कैसे बूल सकते हैं आप यहां से सांसद रह चुके हैं वो भी लर सकते हैं क्या बात है जेल में है लेकिन उनके तरफ से तो कोई लरहीं सकता है तो अटकले कहीं ने कहीं लगाई जा रहे हैं पूरा बाजार गरम है सभी चैनल कुछ न कुछ खबरे सब बोल रहें आश्वर्या राएं लरेंगे नहीं लरेंगे सस्पेंस बरकरार है लेकिन इस बीच नीज भी हाँ आपको बता रहा है कि अब भी तक फैसला नहीं हो पाया है क्योंकि अभी चुनाओं में जादा समय बाकी नहीं है लालू पशार अदब जेल चले गए हैं ए या फिर अपनी पतनी आश्वर्या को इन तमाम खबरों पर निज भी हार की नज़र बनी हुई है जैसे ही कोई अपडेट आता है जैसे ही कोई खबर निकल कराती है इन सभी में से कौन लरेगा निज भी आप तक सबसे पहले एक खबर पहुँचाएगा बने रहे भात करें ट्विटर पर फॉलो करें निज भी हार लाइव और साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाना ना बने धन्यवाद